हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का एक बार पुनः बहुत बहुत स्वागत है Examtop के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 1 जनवरी 2023 से लेकर 1 दिसंबर 2023 तक बनने वाले वो सभी current affairs के प्रश्न जो आपके यूपीपीएससी के जो आने वाले दो एग्जाम है, जिनमें एक आरओ एआरओ का एग्जाम है, दूसरा आपका uppcs 2024 का एग्जाम है। इन दोनों ही एग्जाम में लगभग प्रश्नों की संख्या 20 प्लस रहती है current affairs के। इन 20 प्लस current affairs के प्रश्नों को सही करने के लिए आज से हम रेगुलर current affairs के सेशन को चलाएंगे और इस सेशन में प्रत्येक वीडियो में 100 प्रश्न हुआ करेंगे और हर वीडियो में 1 जनवरी से लेकर 1 दिसंबर 2023 के मध्य के प्रश्नों को रखा जाएगा। तो अभी हाल ही में हम इन एक वर्ष के प्रश्नों को देखेंगे, फिर आने वाले समय में संपूर्ण दिसंबर के करंट अफेयरों को और आने वाले समय में जनवरी के current affairs को भी हम आगे कराएंगे, जिससे कि आपके आर ओ ए आर ओ और पीसीएस जैसे एग्जाम में जो 20 प्लस प्रश्न पूछे जाते हैं current affairs के, वो आपके गलत ना हो। तो वीडियो को अभी से शेयर कर दें उन सभी मित्रों के साथ जो current affairs की तैयारी करना चाहते हैं। साथ ही साथ यूपीपीएससी और आर ओ एआरओ से संबंधित संपूर्ण तैयारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जहां पर आपको free mock test, current affair और आर ओ एआरओ के लिए स्पेशल हिंदी के टेस्ट सीरीज भी चलाई जा रही है। तो चलिए आज के सेशन को कंटिन्यू करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी के सम्मुख होगा। वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके जरूर बताएं। पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस खिलाड़ी को वर्ष 2023 के वैलन डी और अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन आपके सामने है। यहाँ पर ये चारों के चारों खिलाड़ी आपके फुटबॉल से संबंधित हैं। देखिए, सुनील छेत्री का जो खेल है वो फुटबॉल है, ये क्रिस्टिनियो है, ये भी इनका फुटबॉल है, और ये किलियन है, ये भी फुटबॉल से है, और लियोनेस ये भी फुटबॉल से हैं। तो इस प्रश्न का जो सही विकल्प होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, Lionel Messi, option number D इसका सही विकल्प होगा। हमसे पूछ सकता है हाल ही में किस खिलाड़ी को, तो आप याद रखेंगे वैलन डी और अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी। दूसरा प्रश्न है, नागरिक उड्डयन महानिदेशक से ड्रोन लाइसेंस प्राप्त करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन बनी है? ऑप्शन आपके सामने है। इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यानी throttle aerospace systems, option number A. इसी क्रम में बढ़ेंगे तो तीसरा प्रश्न आपके सामने है कि ब्रिटिश एंड्योरेंस चैंपियनशिप में भाग लेने वाली पहली महिला भारतीय कार रेसर कौन है? ऑप्शन है अनामिका कुमत, ऑप्शन बी है Humaira Mushtaq, option C Vinita Jaiswal, option D Sameera Reddy. इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी हुमेरा मुश्ताक। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस कंपनी ने भारत की सैटेलाइट आधारित गीगाबिट ब्रॉडबैंड एयरटेल सॉरी ब्रॉडबैंड सेवा शुरू की है? ऑप्शन है एयरटेल, वीआई, रिलायंस जियो, बीएसएनएल। सही विकल्प होगा option number C Reliance Jio. अगला प्रश्न है पांचवा कि हाल ही में केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल द्वारा मुंबई में पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज लाइनर लॉन्च किया गया है। इस क्रूज लाइनर का नाम क्या है?
ऑप्शन है Royal India, option B Costa Serena, option C Cruise Explorer, option D Navik. सही विकल्प होगा option number B Costa Serena. अगला प्रश्न है कि हाल ही में the Hindu business line change maker award 2023 में change maker of the years पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है S B I, I C I C I, R B I, V O I. सही विकल्प होगा R B I, Reserve Bank of India. अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने दुनिया की पहली passenger carrying flight taxi Ehang E H two one six dot S को मंजूरी दी है? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी चीन। तो आप याद रखेंगे पैसेंजर केयरिंग फ्लाइट टैक्सी जिसका नाम रखा गया, यहाँ पर आप नाम भी देख सकते हैं एहांस और ई एच दो सौ सोलह एस को मंजूरी दी है, तो ये आपके चीन के द्वारा दी गई है, ऑप्शन नंबर सी। आठवां प्रश्न आपके सामने है, नवंबर 2023 में पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किस देश में किया गया? ऑप्शन है ब्राजील, अमेरिका, ब्रिटेन, स्पेन। इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी ब्रिटेन। याद रखेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 2023 में जो सुरक्षा शिखर सम्मेलन हुआ ये ब्रिटेन में हुआ है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला शहर कौन सा है जिसे यूनेस्को ने सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी है? बताइए। यहाँ पर ऑप्शन है कोझिकोड, कानपुर, एर्नाकुलम, रायपुर। सही विकल्प होगा option number A Kozhikode Kerala, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2023 की थीम क्या थी? बताइए। इसकी थीम हमसे पूछी गई है 2023 की। तो दोस्तों इसका जो सही विकल्प होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भ्रष्टाचार का विरोध करें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में जारी प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स 2023 Q3 में कौन सा शहर शीर्ष पर रहा है? बताइए। हाल ही में जारी प्राइम ग्लोबल सिटीज इंडेक्स 2023 में कौन सा शहर प्रथम स्थान पर रहा है? इसका सही विकल्प होगा option number A Manali, option number A इसका सही विकल्प होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है आपके सम्मुख, निम्नलिखित में से कौन एडेल गिव हुरून इंडिया परोपकार सूची 2023 में शीर्ष पर रहा है? ऑप्शन है गौतम अडानी, मुकेश अंबानी, शिव नादर, रतन टाटा। सही विकल्प होगा यहाँ पर option number C Shiv Nadar. ठीक है, ये लगातार तीसरी बार इस सूची में टॉप पर बने हुए हैं, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, भारतीय मूल की किस लेखिका को वर्ष 2023 के लिए ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है?
ऑप्शन है अनीता देसाई, कविता सैनी, शिव शंकरी, नंदिनी दास। सही विकल्प होगा option number D Nandini Das. याद रखेंगे भारतीय मूल की किस खिलाड़ी, किस लेखिका को वर्ष 2023 में ब्रिटिश अकादमी, याद रखेंगे ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो वो है नंदिनी दास। अगला प्रश्न है, किस व्यक्ति ने young wildlife photographer of the year 2023 का पुरस्कार जीता है? बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? इसका सही विकल्प होगा option number A Vihaan Talya Vikas, तो ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, इनकी उम्र अभी लगभग 10 वर्ष के हैं और इनको ये वाला पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है कि प्रोजेक्ट कुंस के तहत किस संस्था द्वारा लॉन्ग रेंज की सरफेस टू एयर मिसाइल का निर्माण किया जा रहा है? बताइए किस संस्थान द्वारा? तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए भारत में डीआरडीओ के द्वारा ये कार्य होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न, हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर्स 2023 किसे चुना है? बताइए किस वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर्स चुना है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए, ए आई। अभी हमने ऊपर देखा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो हम कहते थे वो ए आई को ही तो कहा गया था, तो ए आई ऑप्शन नंबर ए। इसी क्रम में अगला प्रश्न आपके सामने प्रश्न है कि निम्नलिखित में से भारत का कौन सा विश्वविद्यालय अपना खुद का उपग्रह S S A M U S A T launch करेगा? देखिए नाम से पता चल रहा है A M U, A M U का अर्थ आप समझ सकते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, अर्थात सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो इस प्रश्न का आंसर इसी में छुपा हुआ था। अगला प्रश्न है कि वनडे विश्व कप क्रिकेट इतिहास में, यहाँ पर आप देखेंगे क्रिकेट से प्रश्न पूछा गया है कि वनडे विश्व कप में भारत की ओर से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाला गेंदबाज हाल ही में कौन बना है? तो दोस्तों याद रखेंगे इस वर्ल्ड कप में जो अंतिम में कुछ मैचों को खेलने के लिए खिलाड़ी आया था और उस खिलाड़ी ने आके अपनी छाप छोड़ी थी, उस खिलाड़ी का नाम था यहाँ पर मोहम्मद शमी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है, रोसाटॉम कंपनी द्वारा किस देश में दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु रिएक्टर अनुसंधान स्थापित किया गया है? बताइए। यह कंपनी का नाम भी आपको याद रखना है, रोसाटॉम कंपनी। कौन से देश में यह कार्य किया गया है? देश का नाम है बोलीविया, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, हाल ही में अपने सभी जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? बताइए, ऐसा करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? सही विकल्प होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए केरल। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है कि केरल पहला राज्य है जिसने अपने यहाँ पर सभी जिलों में हॉलमार्किंग केंद्र स्थापित किए हैं। इसी क्रम में बढ़े तो अगला प्रश्न है, आयुर्वेद में नवाचार और अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय के तहत केंद्रीय आयुर्वेद विज्ञान अनुसंधान परिषद ने आयुर्वेद ज्ञान निपुण पहल की शुरुआत की है?
बताइए कौन सा मंत्रालय है ये कार्य करने वाला? तो दोस्तों आप पाएंगे इस मंत्रालय का नाम है आयुष मंत्रालय। ठीक है, आयुर्वेद ज्ञान निपुण पहल जो शुरुआत की है वो आयुष मंत्रालय के द्वारा की गई है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रदान किए गए जीआई टैग उत्पादों में उत्पादकों के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? बताइए इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? काजू ये गोवा का दे रहा, केसर जम्मू कश्मीर का, और बकथर्न फल ये आपके लद्दाख का। हमसे बोला कौन सुमेलित नहीं है, तो इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, यानी इनमें से कोई नहीं, ये सभी के सभी सुमेलित हैं। तो ऑप्शन नंबर ए, ये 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 सभी हैं, इनमें से कोई नहीं। ऐसा नहीं है जो सुमेलित ना हो, सभी सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में हुई नियुक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? बताइए इनमें से कौन सुमेलित नहीं है, माफ कीजिए कौन सुमेलित है या सुमेलित है ये पूछा गया। अगले वाले में पूछा गया था कौन सुमेलित नहीं है। अगर नीदरलैंड के प्रधानमंत्री की बात करें तो आप देखिए मार्क रूट दे रहा है, हमसे बोला कौन सुमेलित है, अर्थात एक सुमेलित होगा, तीन गलत होंगे, तो आप इजी तरीके से बता सकते हैं। नीदरलैंड के जो प्रधानमंत्री उनका नाम है मार्क रूट। दूसरा है लाइबेरिया के राष्ट्रपति कौन है, तो इसका सही विकल्प होगा जोसेफ बोकाई, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा अर्जेंटीना के राष्ट्रपति, यहाँ पर ऑप्शन में दिया जेवियर गैरार्डो माकली, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी, ये तीनों के तीनों बिल्कुल सही हैं। ठीक है, नीदरलैंड के प्रधानमंत्री, लाइबेरिया के राष्ट्रपति और अर्जेंटीना के राष्ट्रपति, इन तीनों को आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान कोझिकोड ने, यहाँ पर दिया कोझिकोड ने आई I S R Chandra नामक अधिक उपज वाले किस किस्म के मसाले की एक नई प्रजाति विकसित की है? बताइए, बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान कोझिकोड ने आई I S R Chandra नामक अधिक उपज वाले किस मसाले की एक नई किस्म को विकसित किया है या नई प्रजाति विकसित की है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी, काली मिर्च। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, आई I S R Chandra ये किसकी नई प्रजाति है? तो ये काली मिर्च की, तो ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किस एक्सप्रेसवे को उत्तर प्रदेश के पहले सोलर एक्सप्रेसवे के रूप में विकसित किया जाएगा? सर बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? सभी प्रश्न एक से बढ़कर एक इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, और इसका सही विकल्प होगा option number A, Bundelkhand expressway. तो ऑप्शन नंबर ए। आप सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि प्रश्नों का लेवल आपके एग्जाम के हिसाब से था कि नहीं। दुनिया के पहले थ्री डी मुद्रिक मंदिर का निर्माण किस राज्य में किया गया है? बताइए। दुनिया के पहले थ्री डी मुद्रिक मंदिर का निर्माण किस राज्य में किया गया है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी, तेलंगाना में। ठीक है, अगला प्रश्न है, नवंबर 2023 में पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान ए पाकिस्तान से सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? देखिए पाकिस्तान का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है उसका नाम आपको याद रखना है निशान ए पाकिस्तान।
ठीक है, इससे सम्मानित होने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, option number A Syedna Mufaruddin Saifuddin, option number A. अगला प्रश्न है, भारत और नेपाल के मध्य सत्रहवें संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का आयोजन कहाँ किया गया है? बताइए, सूर्य किरण का आयोजन कहाँ किया गया है? भारत और नेपाल के मध्य हुआ है, ये सत्रहवां है। सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड में। अगला प्रश्न आप देखेंगे तो नवंबर 2023 में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात माएकोंग का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया है? यह प्रश्न इंपोर्टेंट है और इसका आंसर इसी में छुपा हुआ है। देखिए, प्रश्न आपसे पूछा गया कि बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात माएकोंग का नामकरण किस देश द्वारा किया गया है? पहले तो आप ये देखिए इसका नाम क्या है, माएकोंग, और माएकोंग अर्थात म्यांमार से जुड़ाव रखता है। आप देखेंगे म्यांमार के नाम पर ही आ रहा है माएकोंग, तो इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने नई दिल्ली स्थित अपने दूतावास को स्थायी रूप से बंद करने की घोषणा की है? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी अफगानिस्तान। ठीक है, तो अफगानिस्तान ने नई दिल्ली में अपने दूतावास को बिल्कुल तरीके से बंद करने की घोषणा कर दी है, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि खेलो इंडिया पैरा गेम्स का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? बताइए, खेलो इंडिया पैरा गेम्स का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में, और ये नई दिल्ली के तीन स्टेडियम में खेला जाएगा, ठीक है, जिसमें एक तो इंदिरा गांधी स्टेडियम भी होगा, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में ब्रह्म कुमारी द्वारा आयोजित राष्ट्रीय शिक्षा अभियान नए भारत के लिए नई शिक्षा का शुभारंभ किया है? बताइए, नए भारत के लिए नई शिक्षा का शुभारंभ किया है। इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा राज्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2024 के लिए संयुक्त राष्ट्र लेखा परीक्षक पैनल का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? बताइए, इसका सही विकल्प होगा option number C Girish Chandra Murmu, option number C. अगला प्रश्न है, भारत के भारत ने दो महीने की रोक के बाद किस देश के नागरिकों के लिए इलेक्ट्रॉनिक वीजा सेवाएं फिर से शुरू कर दी हैं? कनाडा, दक्षिण अफ्रीका, इजराइल या रूस? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए कनाडा के नागरिकों के लिए, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय खिलाड़ी ने दोहा में आयोजित आईबीएसएफ विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब 26वीं बार जीता है? बताइए, आईबीएसएफ का जो खिताब है वो 26वीं बार जीता है। सही विकल्प होगा यहाँ पर option number A Pankaj Advani. ये आपको याद रखना है कि विश्व बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब 26वीं बार किसने जीता है, तो उसका नाम है पंकज आडवाणी। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में सौरव गांगुली को किस राज्य का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है? बताइए। यहाँ पर बात हो रही है सौरव गांगुली की। पहले तो याद रखना है सौरव गांगुली का संबंध कौन से राज्य से है? तो ये पश्चिम बंगाल से अपना संबंध रखते हैं। इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल। अगला प्रश्न है, छात्रों के लिए समान अवसर सुनिश्चित करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने हाल ही में हर बच्चे के लिए हर अधिकार नामक अभियान शुरू किया है? बताइए। हर बच्चे के लिए हर अधिकार नामक अभियान शुरू किया है, किस राज्य में हुआ ये? तो राज्य का नाम है ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश। याद रखेंगे अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि चौवनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन 2023 में कहां पर किया गया है? बताइए। चौवनवें राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म महोत्सव का जो आयोजन है वो कौन से राज्य में किया गया है? सही विकल्प होगा गोवा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, आईसीसी विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसे प्रदान किया गया है? तो अपना hero Virat Kohli, option number A. अगला प्रश्न है कि सेनिस पलासियोस ने मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब जीता है, उनका संबंध किस देश से है? बताइए किस देश से है? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी निगारा, निकारागुआ का। ऑप्शन नंबर बी इसका सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है, एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग देशों का शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किस देश में किया गया? बताइए। अपेक की बात हो रही है यहाँ पर, अपेक का जो शिखर सम्मेलन है हाल ही में वो कौन से देश में आयोजित किया गया? सही विकल्प होगा सैन फ्रांसिस्को यूएसए अर्थात अमेरिका में, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कि आईसीसी हॉल ऑफ फेम के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है कि Diana Edulji ICC hall of fame में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है। दूसरा है पूर्व ओपनर वीरेंद्र सहवाग को भी आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तीसरा श्रीलंका के अरविंद डिसिल्वा को भी यह सम्मान मिला है। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, तो सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। ये सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं, तीनों के तीनों किस किस को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, पोलिश रम कंपनी डिक्टाडोर का नेतृत्व करने के लिए एआई पावर्ड ह्यूमनाइड रोबोट को नियुक्त किया गया है, उससे नाम किसने दिया? बताइए उसका नाम क्या है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए मीका। ठीक है, याद रखेंगे मीका। अगला प्रश्न है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? दोस्तों याद रखेंगे सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का जो खिताब है वो आपके पंजाब के द्वारा जीता गया है, तो ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के इतिहास में टाइम आउट होने वाले पहले दुनिया के क्रिकेटर कौन बने हैं? दोस्तों ये आप सभी को पता होना चाहिए, श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच विश्व कप का मैच चल रहा था और उसी समय साकिब उल हसन ने अपील की थी और खिलाड़ी का नाम था एंजेला मैथ्यूज। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है कि हाल ही में मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही विकल्प होगा option number B Shrimati Deepak Sandhu. माफ कीजिए ये गलत हो गया दोस्तों, इसका सही विकल्प होगा option number B Hiralal Samariya. ठीक है, इसका सही विकल्प होगा हीरालाल सामरिया। मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो option number B Hiralal Samariya को। ठीक है, ये माफ कीजिए, इसका सही विकल्प ऑप्शन नंबर बी ही होगा। ठीक है, हीरालाल सामरिया। अगला प्रश्न है, नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों याद रखेंगे नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 का जो आयोजन है वो आपके हरियाणा राज्य में किया जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है कि गीता एमंडेंस इन मिलेट्स के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बताइए। गीत, माफ कीजिए यहाँ पर गीत दिया गया है, गीत एविडेंस इन मिलेट्स के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? चलिए एक एक करके पढ़ेंगे, इसका कौन सा विकल्प सही होगा। पहला है, इसे best global museum performance category में ग्रैमी अवार्ड के लिए नामित, नॉमिनेट किया गया है, ये बिल्कुल सही है। दूसरा है, इसे फाल्गुनी शाह और गौरव शाह के साथ मिलकर पीएम मोदी ने तैयार किया है, ये भी बिल्कुल सही है। ऐसा पहली बार है जब किसी राजनेता को दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित ग्रैमी नॉमिनेशन में जगह मिली है, ये भी बिल्कुल सही है। तो सभी विकल्प सही हैं। अगला प्रश्न है, पांचवा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022-23 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बताइए। पहला, बड़े राज्यों में केरल को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, बिल्कुल सही है। दूसरा, छोटे राज्यों में गोवा को प्रथम राज्य प्राप्त हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है, केंद्र शासित प्रदेश में जम्मू कश्मीर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। तो सभी सही होंगे इसके भी। अगला, माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 फीट से स्काई ड्राइव करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो दोस्तों नाम याद रखेंगे, इनका सही विकल्प होगा option number A Sheetal Mahajan. Option number A इसका सही विकल्प होगा। तो 50 प्रश्न कंप्लीट कर लिए, इक्यावन में प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2023 के अनुसार 2021 और 2022 में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन देशों में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय प्रवास प्रवाह किस देश में हुआ है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही विकल्प आप सभी बताएंगे कमेंट करके क्या होना चाहिए। इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी भारत। ठीक है, तो याद रखेंगे इसका सही विकल्प क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी भारत। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है कि किस राज्य में पहली बार पेंट ब्रश स्विफ्ट तितली की तस्वीर खींची गई और उसका दस्तावेजीकरण किया गया है? एक तो याद रखना है कि किस तितली की बात हो रही है, तो पेंट ब्रश स्विफ्ट तितली की बात हो रही है, इसका दस्तावेज किस राज्य में किया गया है? सही विकल्प होगा Himachal Pradesh, option number B. अगला प्रश्न है, विश्व पर्यटन संगठन द्वारा भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 का पुरस्कार प्रदान किया गया है? दोस्तों नाम याद रखेंगे, इस गांव का नाम है ऑप्शन नंबर डी दिया गया पर धर्मो गुजरात में, ठीक है, तो Dhordo Gujarat, option number D. इसी क्रम में बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 21 अक्टूबर 2023 को किस शहर में भारतीय सैन्य विकास महोत्सव के पहले संस्करण का उद्घाटन किया है? बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है कि भारत में क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम के शुभंकर के अवसर पर साहिबाबाद को दुहाई डिपो से जोड़ने वाली किस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई गई? बताइए उस ट्रेन का नाम क्या है? दोस्तों उस ट्रेन का नाम है Namo Bharat Rapidex train, option number C Namo Bharat Rapidex train. अगला प्रश्न है 18 अक्टूबर 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य के चतुर्थ कृषि रोड मैप का शुभारंभ किया है? बताइए इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी बिहार में। याद रखेंगे चतुर्थ कृषि रोड मैप 2023 से 28 का शुभारंभ किया है तो वो है बिहार। अगला प्रश्न है automated permanent academic outing registry के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है इसे शिक्षा मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। दूसरा है ए पी ए ए आर के तहत प्री प्राइमरी से लेकर उच्च शिक्षा तक प्रत्येक छात्र को एक विशिष्ट पहचान संख्या मिलेगी। बताइए इसका सही विकल्प कौन सा है? सही विकल्प होगा पहला भी सही है और दूसरा भी सही, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका सही विकल्प होगा। यहाँ पर ये पॉइंट याद रखना है, automated permanent academic accounting registry की बात हो रही है यहाँ पर, यानी अपार यहाँ पर शॉर्ट में आ सकता है, तो आप इसको याद रखेंगे। अगला प्रश्न है किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय की पांच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने समलैंगिक विवाह को वैध मानने से इनकार कर दिया है? बताइए वो कौन सा मामला था? दोस्तों याद रखेंगे उस मामले का नाम था सुप्रियो और अन्य बनाम यूनियन ऑफ इंडिया मामला, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न आपके सम्मुख प्रश्न है किस संगठन ने सस्ते पानी की ऊंची कीमत शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? बताइए सस्ते पानी की ऊंची कीमत शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है। इसका सही विकल्प होगा option number B World Wide Fund for Nature, तो ऑप्शन नंबर बी। दसवां प्रश्न है, यानी ये साठवां प्रश्न हो जाएगा। नोबल शांति पुरस्कार विजेता मार्टी तिसारी जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के दसवें राष्ट्रपति थे?
इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी फिनलैंड। अगला प्रश्न है, केरल के विझिनजाम बंदरगाह पर पहुंचने वाला पहला मालवाहक जहाज कौन सा है? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी जैन हुआ पंद्रह। तो याद रखेंगे किस बंदरगाह की बात हो रही है, बंदरगाह का नाम भी आपसे पूछ सकता है, कौन से राज्य में है, तो याद रखेंगे केरल में है। अगला है, हेपेटाइटिस सी के उन्मूलन की दिशा में डब्ल्यू एच ओ द्वारा गोल्ड टियर का दर्जा हासिल करने वाला पहला देश कौन सा बना है? ऑप्शन आपके सामने है, सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए मिस्र। अगला प्रश्न है, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अक्टूबर 2023 में किस शहर में नोबेल पुरस्कार विजेता लेखक कवि रविंद्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का उद्घाटन किया है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका सही विकल्प होगा option number D Bac Ninh city Vietnam. तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है कि 16 अक्टूबर 2023 को भारत के किस देश के साथ अपनी पहली टू प्लस टू विदेश और रक्षा वार्ता आयोजित की? तो टू प्लस टू की जो पहली रक्षा वार्ता आयोजित की गई है यह की गई है आपके ब्रिटेन के साथ। तो option number D, option number B Britain. अगला प्रश्न है, विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया, जिसकी theme a defining year of global health action है? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी जर्मनी। अगला प्रश्न है कि विश्व बैडमिंटन रैंकिंग में पहली रैंक हासिल करने वाली पहली भारतीय युगल जोड़ी कौन बनी है? दोस्तों इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए सात्विक रा, साईराज रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी। तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, महिला हॉकी एशियाई चैंपियनशिप दो, ट्रॉफी 2023 का शुभारंभ या शुभंकर क्या है? शुभारंभ नहीं, शुभंकर पूछा यहाँ पर, तो इसका शुभंकर हो जाएगा Juhi Athani, option number A. इसी क्रम में अट्ठारहवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने डंपा टाइगर रिजर्व में डॉट की नई प्रजाति खोजी गई है? तो याद रखेंगे डंपा टाइगर रिजर्व ये कौन से राज्य में है? इसका सही विकल्प होगा ये मिजोरम में है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, चौथे पैरा एशियन गेम्स 2023 में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? इसका सही विकल्प होगा option number A Parul Parmar और अमित सरोहा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही विकल्प होगा। अगला प्रश्न है, भारत में पहली बार तिलापिया परवोरिया यानी टी I V P किस राज्य में देखा गया है? बताइए बताइए, तिलापिया परवोरियस किस राज्य में देखा गया है? सही विकल्प होगा ये तमिलनाडु में देखा गया है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में स्वदेशी स्टेशन केंद्र स्थापित करने का लक्ष्य रखा है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर बी 2035 तक। याद रखेंगे अंतरिक्ष में स्वदेशी स्टेशन केंद्र 2035 तक स्थापित हो जाएगा। यहाँ पर कुछ नियुक्तियां दी गई, आपको बताना कि इनमें से कौन सा व्यक्ति सही सुमेलित है, बताइए। <clears throat> देखिए यहाँ पर पहला दिया है क्रिस्टोफर लक्सन, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में यहाँ पर बताया गया है, तो ये बिल्कुल सही बताया गया है। दूसरा है डेनियल नोवोआ, ये इक्वाडोर के राष्ट्रपति, ये भी बिल्कुल सही है। रघुवर दास उड़ीसा के राज्यपाल, ये भी बिल्कुल सही है। तो सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर द्वारा किस संस्थान को आपदा प्रबंधन में गोल्ड पीकॉक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही विकल्प होगा option number B R E C limited, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 में कौन सा देश लिम्फेटिक फाइनें-, फाइनल फाइलेरियासिस रोग को समाप्त करने वाला दक्षिण पूर्व एशिया का दूसरा देश बन गया है? बताइए दोस्तों, इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी लाओस। अगला प्रश्न है कि हाल ही में यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया है? बताइए, हाल ही में यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया है? उसका नाम है Mahsa Amini, option number B. अगला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान यानी इसरो के गगनयान मिशन से पहले उड़ान परीक्षण वाहन का क्या नाम है? इसका सही विकल्प होगा option number C abort mission एक यानी T V D one A, T V D one A, option number C. अगला है, किस भारतीय जहाज ने गिनी की खाड़ी में आयोजित पहले भारत यूरोपीय यूरोपीय संघ संयुक्त नौसेना अभ्यास 2023 में भाग लिया? सही विकल्प होगा option number D I N S Sumedha, तो याद रखेंगे आई एन एस सुमेधा। अगला प्रश्न है कि ब्रिटिश अटलांटिक सर्वेक्षण के विज्ञान वैज्ञानिकों ने पहली बार अटलांटिक क्षेत्र में किस पक्षी के एवियन फ्लू की मौजूदगी का पता लगाया है? तो इसका सही विकल्प होगा option number C brown skua का, तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, तीन बेसिन जैव विविधता पारिस्थितिकी तंत्र और उष्णकटिबंधीय वन शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान शहर कौन सा है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी ब्रेजाविले। इसी क्रम में अगला प्रश्न है कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, यह इंडिया मोबाइल कांग्रेस का सातवां संस्करण है। दूसरा, यह बंगलुरु में आयोजित किया गया है। तब इसका सही विकल्प होगा केवल पहला सही है, दूसरा गलत है। अगला प्रश्न होगा कि किस देश के द्वारा घोस्ट पार्टिकल या न्यूट्रियो नामक एल्यूसिव पार्टिकल का पता लगाने के लिए पश्चिमी प्रशांत महासागर में ट्राइडेट नामक दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिनो डिटेक्टिंग टेलीस्कोप का निर्माण किया जा रहा है? तो बताइए किस देश के द्वारा यह कार्य किया जा रहा है? इसका सही विकल्प होगा चीन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कंपनी द्वारा भारत का पहला गैसोलीन और डीजल रेफरेंस ईंधन लॉन्च किया गया है? इसका सही विकल्प होगा इंडियन ऑयल के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है, इफ्को द्वारा किस शहर में भारत के पहले नैनो डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किया गया है? यहाँ पर प्रश्न इंपोर्टेंट है, नैनो डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। इसका सही विकल्प होगा option number C, Gandhinagar, Gujarat, Amit Shah के द्वारा। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने आजादी से पहले स्थापित राज्य के सभी सरकारी स्कूलों को हेरिटेज स्कूल घोषित करने की घोषणा की है? इसका सही विकल्प होगा option number A, Arunachal Pradesh. जी हाँ मित्रों, पहला राज्य जिसने सभी सरकारी स्कूलों को हेरिटेज स्कूल घोषित बनाने की घोषणा की है, तो ऑप्शन नंबर ए अरुणाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के प्रथम राष्ट्रपति मिर्सिया स्त्रेगुर का निधन हो गया है? सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ए मोल्डोवा। अगला प्रश्न है, यूएसए इंडिया पैसिफिक रीजन का अगला प्रश्न है, US India strategic partnership forum द्वारा किसे प्रतिष्ठित ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2023 प्रदान किया गया है? तो इसका सही विकल्प होगा option number A Nita Ambani को, तो ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है कि अल्बानिया की राजधानी तिराना में आयोजित अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी कौन है? पहले तो याद रखना है कि अल्बानिया की राजधानी क्या है, तिराना है, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आपके आने वाले समय में राजधानियों से बनते हैं। यहाँ पर अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? उनका नाम हो जाएगा option number D Ritika Hooda, option number D. अगला प्रश्न है कि हाल ही में हुए निधनों के संबंध में कौन सुमेलित है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये जो विकल्प दिए गए हैं सभी के सभी सही सुमेलित हैं, यानी बाबा महाराज सातारकर ये वारकरी संप्रदाय से संबंधित थे, प्रोफेसर सलीमुल हक ये जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ थे, और बिशन सिंह बेदी ये भारतीय पूर्व क्रिकेटर थे। तो ये तो सबको पता है, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। अगला प्रश्न है कि एशियाई पैरा खेल 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन कथन है। इसका आयोजन चीन के हांगझोउ में किया गया था। दूसरा, भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत ने स्वर्ण पदक जीता था। भारतीय एथलीट सुमित अंकित ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता था। अब इसका सही विकल्प आप बताएंगे तो इसका सही विकल्प होगा तीनों ही सही हैं, पहला भी, दूसरा भी और तीसरा भी। अगला प्रश्न है, अक्टूबर 2023 में हुई घोषणा के अनुसार देश का पहला नौसेना सौर संग्रहालय किस राज्य, किस शहर में बनाया जाएगा? अब इसका सही विकल्प होगा लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। याद रखेंगे किसकी बात हो रही है, देश का पहला नौसेना सौर संग्रहालय लखनऊ, उत्तर प्रदेश। अगला विकल्प होगा, हाल ही में जूनियर जूनिपर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? बताइए। हाल ही में जूनिपर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? सही विकल्प होगा लद्दाख, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि एक तरफ पुस्तक और दूसरी तरफ उनके लेखक दिए गए, आपसे बोला कौन सा सुमेलित है। यहाँ पर आप देखेंगे पहला है the reverse swing colonialism of cooperation, ये इसके जो व्यक्ति हैं वो अशोक टंडन है। यानी ये जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं आपके, ठीक है, ये तीन जो दिए, माफ कीजिए चार दिए गए हैं यहाँ पर, क्योंकि ऑप्शन पांच दिए टोटल, तो इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी सभी सही सुमेलित हैं। एक एक करके आप इन्हें पढ़ते जाएंगे, इनके सामने इनके लेखक दिए गए, तो ये सभी बिल्कुल सही सुमेलित हैं, ठीक है, ये सभी सही सुमेलित हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है डी में इंडियन और their minds eight women's यानी एट आइडियाज ऑफ इंडिया, ये रितु मेनन की पुस्तक है, ठीक है। आगे ऑप्शन बी में दिया ब्रेकिंग the mood remaining, ये रघुराज रामन जो पूर्व आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं उनकी पुस्तक है और रोहित लांबा इनके साथ हैं, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस न्यायाधीश को अमेरिका के प्रतिष्ठित हार्वर्ड लॉ स्कूल से अपने सर्वोच्च पेशेवर सम्मान अवार्ड फॉर ग्लोबल लीडरशिप से सम्मानित किया गया है? इसका सही विकल्प होगा option number C D Y Chandrachud, जो वर्तमान में आपके सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला, हाल ही में उत्तर प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे किस जिले में खोला गया है? उत्तर प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे किस शहर में खोला गया है? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर सी गोंडा में। अगला, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने मोक्सिया के किस ग्रह पर सफलतापूर्वक ऑक्सीजन उत्पन्न किया? इसका सही विकल्प होगा ऑप्शन नंबर डी, ये ग्रह का नाम आपसे पूछा गया मंगल ग्रह। अगला प्रश्न है, एक तरफ व्यक्ति दूसरी तरफ संबंधित क्षेत्र दिया गया है। सुल्तान इब्राहिम सिकंदर, सुल्तान सिकंदर, इनका जो संबंध है वो मलेशिया के नरेश कहे जाते हैं। दूसरा इंद्रमणि पांडे, ये बिम्स्टेक के महासचिव हैं। तीसरा रॉबर्ट फिको, ये स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री हैं। इसका अर्थ होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी जो तीन ऑप्शन दिए गए ए बी सी डी, ये सभी सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश के सांस्कृतिक विभाग ने साल 2022 के राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान एवं राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान की घोषणा की है। इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बताइए। यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं, पहला दिया गया है और दूसरा दिया गया है। पहला, वर्ष 2022 का राष्ट्रीय किशोर कुमार पुरस्कार धर्मे, धर्मेंद्र को दिया जाएगा। दूसरा, लता मंगेशकर पुरस्कार के लिए संगीत निर्देशक उधम उत्तम सिंह का चयन किया गया है। इस प्रकार ये जो ऑप्शन नंबर एक और दो दिया गया ये दोनों ही सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में पहली ग्लोबल स्टॉक टेक की सिंथेसिस रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? इसका सही विकल्प होगा यूनिसे U N F C C C के द्वारा। अगला, दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र कहाँ विकसित किया जा रहा है? इसका सही विकल्प होगा लद्दाख। अगला प्रश्न है, ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल में किस संस्थान ने फेस आर्ट ऑथेंटिकेशन सिस्टम लॉन्च किया है? इसका सही विकल्प होगा option number B U I D A I. अर्थात आज की इस वीडियो में हमने टोटल 100 प्रश्नों को कवर किया, पहले 50 और फिर पुनः 50, तो टोटल 100 प्रश्न कवर कर दिए हैं जो current अफेयर के थे, जो 1 जनवरी 2023 से लेकर 1 दिसंबर 2023 तक बन सकते थे। इसी प्रकार के आगे भी आपको इसी प्रकार के 100-100 प्रश्नों के प्रैक्टिस सेट current अफेयर के दिए जाते रहेंगे। जो साथी हमारे Paid बैच से जुड़े हैं वो भी इस वीडियो को पूरा देखें, उनको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you, जय हिंद।